Hello students, welcome to study with concepts. कैसे हैं सभी लोग? मेरी वॉइस क्लियर है यहाँ पर सभी स्टूडेंट्स को? एक बार यहाँ पर मुझे कमेंट करके बताइएगा क्या मेरी वॉइस वगैरह क्लियर है। एक बार मैं यहाँ पर चेक कर लेता हूँ। Hello students, welcome to study with concepts. कैसे हैं सभी लोग? चलिए बिल्कुल यहाँ पर वॉइस वगैरह सारी चीज़ें क्लियर है, है ना। सभी स्टूडेंट्स जो हैं वो एक बार यहाँ पर क्लास में जुड़ जाइए। सभी स्टूडेंट्स जो है वो क्लास में जुड़ जाइए। एक बार मैं यहाँ पर क्लास को जो है शेयर भी कर देता हूँ telegram channel पर। आप लोग भी telegram channel ज्वाइन कर लीजिए यदि अभी तक अगर आप लोगों ने नहीं किया है तो। चलिए बिल्कुल। सो यहाँ पर संचित जी कह रहे हैं जाने कितने दिनों के बाद गली में आज चांद निकला। हाँ बिल्कुल, है ना। क्लास जो है वो अपनी जो है आ, बहुत दिनों बाद यहाँ पर लग रही है live mock test की। कुछ कारणवश यहाँ पर क्लासेस नहीं हो पा रही थी। बिल्कुल संचित जी, विवेक जी, रूपक जी, सभी लोगों को गुड इवनिंग। हाँ विवेक जी बिल्कुल क्लासेस जो है बहुत दिनों बाद लग रही है ना। चलेगा। सो बिल्कुल यहाँ पर जो है हमारा सेम वही चीज़ है ना। आज अपना live mock test है थर्टीन्थ, जिसमें आज हम लोग यहाँ पर 25 क्वेश्चंस करने वाले हैं। इन 25 क्वेश्चनों में आपको आखिरी में बताना है, लास्ट में बताना है क्लास के बाद कि भाई आपके कितने में से 25 में से कितने question सही हैं और आप कौन से exam की preparation कर रहे हैं। क्लियर? चलिए बिल्कुल। Sunita ji hello good evening, Nilesh ji good evening. चलिए सभी स्टूडेंट्स यहाँ पर जुड़ जाइए क्लास में, जिसमें आज हम लोग यहाँ पर चलेगा, है ना। चाहे आप SSC की preparation कर रहे हो, railway, group D, NTPC की preparation कर रहे हो या फिर dfccil की आप preparation कर रहे हो, बिल्कुल ये live mock test जो है आप लोगों के लिए यहाँ पर जो है काफ़ी बेनिफिशियल साबित होंगे। अभी तक मैं यहाँ पर 12 live mock test करवा चुका हूँ, बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस उसमें मैंने करवाए हैं, है ना। सो आप लोग पहले के mock test भी देख लीजिएगा। बिल्कुल Sandeep ji hello good evening. चलिए सो यहाँ पर स्टार्ट करता हूँ मैं। पहला question ये रहा आपकी स्क्रीन पर, इसका मुझे आंसर बताइए। क्या question है भैया, क्या question है यहाँ पर? Western dedicated freight corridor extends for which of the following Indian states. बहुत ही इजी question है और इस पैटर्न के question exam में पूछा जाता है। वेस्टर्न डेडिकेटेड फ्रेट कॉरिडोर निम्न में से किस भारतीय राज्य में फैला हुआ है, बताइए। हरियाणा, महाराष्ट्र, राजस्थान, उत्तर प्रदेश, महाराष्ट्र से उत्तर प्रदेश या फिर हरियाणा से उत्तर प्रदेश। क्या होगा हमारा इसका आंसर बताइए।
चलिए, सो यहाँ पर किसी का आंसर बी आ रहा है, किसी का सी, किसी का डी। तो ध्यान दीजिएगा भैया, यहाँ पर जो करेक्ट आंसर होगा, नो नो नो, यहाँ पर कंफ्यूजन आप लोगों को बहुत कंफ्यूजन है, है ना। देखिएगा जो डब्ल्यू डी एफ सी है, जो वेस्टर्न डेडिकेटेड फ्रेट कॉरिडोर है, वो है महाराष्ट्र से उत्तर प्रदेश, है ना। कितना है? महाराष्ट्र से उत्तर प्रदेश में फैला हुआ है पूरा western dedicated freight corridor. Clear? कोई मुझे इसकी टोटल लेंथ बताएगा क्या? डब्ल्यू डी एफ सी की कोई मुझे लेंथ बताएगा क्या? तो कमेंट बॉक्स में मुझे यहाँ पर आप लोग डब्ल्यू डी एफ सी की टोटल मुझे लेंथ बताइएगा। क्लियर? सो आपको जो वेस्टर्न डेडिकेटेड फ्रेट कॉरिडोर है वो फैला है महाराष्ट्र से लेके उत्तर प्रदेश तक। क्लियर हो गया। अगला question यहाँ पर देखिएगा, where was India's first commercial railway line laid? Bharat की पहली वाणिज्यिक रेलवे लाइन कहाँ बिछाई गई थी, बताइए। बिल्कुल, सो यहाँ पर आपका question है कि भारत की पहली वाणिज्यिक रेलवे लाइन कहाँ बिछाई गई थी? तो बिल्कुल यहाँ पर मुंबई में बिछाई गई थी, सभी को पता है भैया। कौन सा? 16 अप्रैल अठारह सौ तिरपन, ये सभी को याद है, है ना, ये सभी को याद है, ये डेट, ये मंथ और ये ईयर। तो बिल्कुल यहाँ पर आपका करेक्ट आंसर हो जाएगा भैया कि भारत की पहली, है ना, कमर्शियल रेलवे लाइन जो बिछाई गई थी मुंबई में बिछाई गई थी। आगे बढ़ते हैं, यहाँ पर अगला question देखिएगा, Delhi metro rail academy was established on. Delhi metro rail academy किस स्थापना डैश को हुई थी, है ना। तो मतलब हमें डेट बतानी है, ईयर बताना है, मंथ बताना है। सो बिल्कुल दिल्ली मेट्रो रेलवे एकेडमी कब स्टैब्लिश हुई थी ये मुझे बताइए। 24 दिसंबर 2002, 19 जुलाई 2002, 16 मार्च 2003 और 20 दिसंबर 2004। क्या होगा इस question का आंसर बताइए। मिक्स सवाल है, है ना, बिल्कुल नीलेश जी मिक्स सवाल है बिल्कुल, है ना। आपको यहाँ पर geography, history, polity, biology, physics, chemistry सभी के यहाँ पर क्वेश्चंस देखने को मिलेंगे। मैथ्स के भी मिलेंगे, बट आज मैंने मैथ्स के यहाँ पर रखा नहीं है।
बिल्कुल, सो यहाँ पर आपका करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा भैया? 19 जुलाई 2002, है ना। बिल्कुल, यहाँ पर दिल्ली मेट्रो रेल एकेडमी जो है वो कब, कब स्टैब्लिश की गई थी? 19 जुलाई 2002 को। बहुत बढ़िया, आगे बढ़ते हैं। यहाँ पर देखिएगा ये आपके करंट अफेयर का question बन के आएगा, है ना, करंट अफेयर का question बन के आएगा। क्या question है यहाँ पर? उस ट्रेन का नाम बताइए जिसे लॉकडाउन के दौरान प्रवासी मजदूरों के लिए 1 मई 2020 को शुरू किया गया था। अंत्योदया एक्सप्रेस, श्रमिक एक्सप्रेस, किसान एक्सप्रेस या फिर all of the above. Very good, बिल्कुल यहाँ पर मैक्सिमम स्टूडेंट्स का बिल्कुल सही आंसर है श्रमिक एक्सप्रेस, है ना। तो बिल्कुल यहाँ पर लॉकडाउन के समय यहाँ पर जो है 1 मई 2020 को कौन सी ट्रेन यहाँ पर शुरू की गई थी प्रवासी मजदूरों के लिए, तो वो थी, अ, श्रमिक एक्सप्रेस, है ना। यदि आपसे किसान एक्सप्रेस पूछ लिया जाए कि कब शुरू की गई थी तो ध्यान रखिएगा ये की गई थी श्रमिक एक्सप्रेस के बाद, मतलब ये करी गई थी 7 अगस्त 2020 को, ठीक है। 1 मई 2020 को श्रमिक एक्सप्रेस जो है वो स्टार्ट की गई थी और 7 अगस्त 2020 को किसान एक्सप्रेस स्टार्ट की गई थी, है ना। जो आपके एग्री प्रोडक्ट्स होते हैं उसके ट्रांसपोर्ट के लिए, है ना, एग्री प्रोडक्ट्स के ट्रांसपोर्ट के लिए किसान एक्सप्रेस स्टार्ट की गई थी 7 अगस्त 2020, तो इसको भी यहाँ पर ध्यान रखिएगा। अगला question यहाँ पर देखिएगा, who has been named as India's most valuable test player, uh, valuable test player of the twenty first century by Wisden. क्या question है यहाँ पर देखो, विजडन द्वारा किसे 21वीं सदी के भारत के सबसे मूल्यवान टेस्ट खिलाड़ी के रूप में नामित किया गया है? महेंद्र सिंह धोनी, विराट कोहली, रविंद्र जडेजा या फिर आर अश्विन। क्या होगा इस question का आंसर? भाई स्पोर्ट्स से रिलेटेड तो आप ये मान के चलिए, चाहे आप SSC का paper दे रहे हो, RAILWAY का दे रहे हो या डीएफसी, हाँ खैर ये भी RAILWAY में ही आ गया है ना, या आप कोई भी कॉम्पिटिटिव exam का कोई, आ, दे रहे हो exam, तो 2 से 3 मार्क्स स्पोर्ट्स से रिलेटेड आना ही है। कभी-कभी तो 4 क्वेश्चंस भी आ जाते हैं। तो यहाँ पर ध्यान रखिएगा भैया, जो विजडन है ना, जो India's most valuable test player, test player भी यहाँ लिखा है, so India's most valuable test player of the twenty first century by Wisden, so वो है रविंद्र जडेजा। क्या आंसर हो जाएगा यहाँ पर आपका? रविंद्र जडेजा। विराट कोहली नहीं होगा, रविंद्र जडेजा यहाँ पर आंसर होगा। यहाँ पर आप पढ़ भी सकते हैं, विजडन ने रविंद्र जडेजा को 21वीं सदी का भारत का सबसे मूल्यवान टेस्ट खिलाड़ी नामित किया गया है। उन्हें दुनिया के दूसरे सबसे मूल्यवान टेस्ट खिलाड़ी के रूप में नामित किया गया है। अच्छा, यदि ये दूसरे नंबर पर है तो पहले नंबर पर कौन है? तो पहले नंबर पर है श्रीलंका के क्रिकेटर कौन? मुथैया मुरलीधरन। क्लियर? सो ये दोनों प्लेयरों को यहाँ पर आपको ध्यान में नाम रखना है। क्या इतनी चीजें क्लियर है? इकोनॉमिक्स भी जो है, इकोनॉमिक्स के भी यहाँ पर क्वेश्चंस देखने को मिलेंगे। क्लियर? सो बिल्कुल यहाँ पर India's most valuable test player of the twenty first century by Wisden. So आपका यहाँ पर आंसर क्या हो जाएगा? रविंद्र जडेजा। आगे बढ़ते हैं। Which state is to set up India's first skill university at a cost of over rupees 850 crore? 850 करोड़ रुपए से अधिक की लागत से भारत का पहला कौशल विश्वविद्यालय किस राज्य में स्थापित किया जाएगा? मध्य प्रदेश, आसाम, वेस्ट बंगाल या फिर गुजरात? क्या होगा इस question का आंसर बताइए। चलिए, सो यहाँ पर आपका करेक्ट आंसर हो जाएगा आसाम। क्या आंसर हो जाएगा भैया? आसाम, है ना। So India's first skill university at a cost of over rupees 850 crore, कहाँ पर ये स्थापित हो रहा है? तो ये आसाम में हो रहा है। सो यहाँ पर हम पढ़ सकते हैं, the government of Assam has proposed to set up a skill university as Mangaldoi In Darrang district. The new university would be set up at a cost of over rupees 850 crore. Assam cabinet has approved the Assam Skill Development University Bill. Clear हो गया? सो, बिल्कुल यहाँ पर जो है आपका स्किल यूनिवर्सिटी जो खोली जा रही है वो आसाम में खोली जा रही है। क्या इतनी चीज़ें क्लियर है? चलिएगा, गुजरात गलत आंसर हो जाएगा, आसाम करेक्ट है। अगला question यहाँ देखिएगा, ये तो ईजी है, ये तो आप लोगों ने भी सुना है। क्या है ये? What is N one stop lamp that was seen in news recently? N one stop lamp क्या है जो हाल ही में खबरों में रहा? कोविड नाइन्टीन test, disinfectant lamp, PPE या फिर फेस मास्क। क्या हो जाएगा इस question का आंसर बताइए।
चलिए, सो देखिएगा यहाँ पर जो एन वन स्टॉप लैंप है वो यहाँ पर क्या हो जाएगा आपका कोविड नाइन्टीन टेस्ट। यहाँ पर आप लोग पढ़ सकते हैं इंग्लिश में भी और हिंदी में भी, ठीक है। As per the findings published in the journal of medical microbiology, a new low cost nasal swab test named N one stop lamp has been developed. As per the researchers, the test can accurately diagnose the presence of SARS-CoV-2 virus that caused COVID-19 in just 20 minutes. It is also 100% accurate in diagnosing the sample at high loads. It uses a single tube and involves only one step, and so it is very efficient and affordable. Clear? So ये इंग्लिश में भी मैंने यहाँ पर लिख दिया है, हिंदी में भी लिख दिया, आप लोग दोनों चीज़ से पढ़ लीजिएगा। क्लियर हो गया? चलेगा। अगला question यहाँ देखिएगा, इजी question है। Onam is the cultural festival of which Indian state UT? Onam किस भारतीय राज्य या फिर केंद्र शासित प्रदेश का सांस्कृतिक त्योहार है? आसाम, केरला, तमिलनाडु या फिर कर्नाटक? क्या होगा इस question का आंसर बताइए। वेरी गुड, बिल्कुल यहाँ पर सही है, है ना। ओनम जो है वो कौन से स्टेट का यहाँ पर कल्चरल फेस्टिवल है? तो वो है केरल का, केरला का। बहुत बढ़िया है ना, बिल्कुल सही है। So Onam is the most important festival celebrated in the state of Kerala. It is also called Thiruvonam and is celebrated at the beginning of the month Chingam of Malayalam calendar. Clear हो गया? सो, बिल्कुल यहाँ पर ओनम जो है वो यहाँ पर, अम, कल्चरल फेस्टिवल है किसका? केरल का। आगे बढ़ते हैं, अगला question, इसका आंसर बताइए क्या होगा। एयरफोर्स डे कब मनाया जाता है? बताइए एयरफोर्स डे कब मनाया जाता है?
चलिए, सो यहाँ पर देखिएगा किसी का आंसर यहाँ पर बी आ रहा है, किसी का डी। बहुत कंफ्यूजन है, बहुत कंफ्यूजन है। देखो यहाँ पर जो आपका एयरफोर्स डे है वो 8 अक्टूबर को मनाया जाता है। समझो आर्मी डे अगर पूछेगा, आर्मी डे, तो यहाँ पर हमें क्या ध्यान में रखना है, 15 जनवरी, 15 जनवरी। नेवी डे पूछेगा, नेवी डे, तो हमें क्या ध्यान में रखना है, 4 दिसंबर। और यदि एयरफोर्स डे पूछेगा, यदि एयरफोर्स डे पूछेगा तो हमें क्या ध्यान में रखना है, 8 अक्टूबर। क्या इतनी चीज़ें क्लियर है? ये तीनों चीज़ ध्यान में रखिएगा। आर्मी डे यदि पूछेंगे तो हम यहाँ पर ध्यान में रखेंगे 15 जनवरी, नेवी डे पूछेंगे तो 4 दिसंबर और एयरफोर्स डे पूछेंगे तो 8 अक्टूबर। तो हमें इस question में यहाँ पर एयरफोर्स डे पूछा था तो 8 अक्टूबर यहाँ पर करेक्ट आंसर हो जाएगा। Clear? So the Indian Air Force is celebrating 88th Air Force Day on October 8। On the same day the air force in the, uh, in India was officially formed in 1932 to support the Royal Air Force of the United Kingdom. Clear? So ये जो है 88 दी तो यहाँ पर 2020 की यहाँ पर बात हो गई। क्लियर हो गया? चलेगा, आगे बढ़े, आगे बढ़े, अगले question की ओर चलें। इतनी चीजें क्लियर है। चलिए अगला question देखो, हिस्ट्री का है, वो भी एंशिएंट का। क्या question है यहाँ पर? The famous bull seal was found at which Indus Indus Valley civilization site. प्रसिद्ध बुल सील सिंधु घाटी सभ्यता के किस स्थल पर मिली थी? हड़प्पा, मोहन मोहनजोदाड़ो, लोथल या फिर चन्हुदारो? बताइए क्या होगा इस question का आंसर, बताइए, बताइए क्या होगा इस question का आंसर। चलिए, सो बिल्कुल यहाँ पर देखिएगा कि जो प्रसिद्ध बुल सिल सिंधु घाटी सभ्यता के किस स्थल पर मिली थी, तो यहाँ पर आपको हड़प्पा ध्यान में रखना है। क्या ध्यान में रखना है? हड़प्पा। यहाँ पर पढ़ सकते हैं इंग्लिश और हिंदी दोनों में। सिंधु घाटी सभ्यता के स्थल पर हड़प्पा में प्रसिद्ध बुल सिल पाया गया था। आकृति को अच्छी तरह से बनाया गया है जो उस समय के लोगों द्वारा अर्जित उत्कृष्ट कलात्मक कौशल का प्रमाण है। क्लियर हो गई इतनी चीजें, तो यहाँ पर ध्यान में रखिएगा। अच्छा, यहाँ पर मोहनजोदाड़ो से भी रिलेटेड है। मोहनजोदाड़ो में अन्य मुहरों सहित गेंडे के, गेंडे के मुहर मिली थी। लोथल के लोग एक अग्नि देवता की पूजा करते थे जो प्राचीन मुहरों पर चित्रित देवताओं को, देवता को चित्रित कर सकता था। क्लियर हो गया। तो यहाँ पर मोहनजोदाड़ो में जो है वो मुहरें मिली थी, किसकी, जैसे कि गेंडे की मुहरें इस प्रकार से, है ना। और जो यहाँ पर बुल सिल है वो यहाँ पर मिली थी कहाँ पर, किस, कहाँ पर, हड़प्पा में। आगे बढ़ते हैं, अगला question द फेमस, ये आपका SSC में बहुत बार पूछा गया है, ये वाला question, ये question SSC में बहुत बार पूछा गया है। क्या question है भैया कि द फेमस बुक गुल, आ, Gulamgiri was written by, प्रसिद्ध पुस्तक गुलामगिरी किसके द्वारा लिखी गई थी, बताइए। ये SSC में बहुत बार ये वाला question पूछा गया है। बिल्कुल, सो यहाँ पर आपका आंसर क्या हो जाएगा भैया, यहाँ पर आपका आंसर हो जाएगा कि प्रसिद्ध पुस्तक गुलामगिरी किसके द्वारा लिखी गई थी, तो यहाँ पर ज्योतिबा फूले आपको यहाँ पर ध्यान में रखना है। क्या हो जाएगा, ज्योतिबा फूले। क्लियर हो गया। बिल्कुल, यहाँ पर रूपक जी का यहाँ पर बिल्कुल सही आंसर था कि जो गुलामगिरी पुस्तक है वो किसके द्वारा लिखी गई थी, सो वो लिखी गई थी ज्योतिबा फूले के द्वारा। यहाँ पर आप पढ़ भी सकते हैं, मैंने यहाँ पर आपको थ्योरी लिख के दे दी है। क्लियर, चलिए आगे बढ़ते हैं। In which year English was made the medium of instruction in India, ये भी RAILWAY और SSC दोनों में बहुत बार पूछा गया है ना। और ये चीज़ किसके द्वारा शुरू की गई थी, इंग्लिश मीडियम जो है किसके द्वारा शुरू किया गया था, ये भी पूछता है। सो, भारत में किस वर्ष अंग्रेजी को शिक्षा का माध्यम बनाया गया, 1844 में, 1835 में, 1833 में या फिर 1813 में। क्या होगा आंसर बताइए। सो देखिएगा यहाँ पर करेक्ट आंसर आपका यहाँ पर क्या हो जाएगा, यहाँ पर आपका करेक्ट आंसर हो जाएगा 1835। क्लियर हो गया। सो बिल्कुल यहाँ पर भारत में किस वर्ष अंग्रेजी को शिक्षा का माध्यम बनाया गया था, सो 1835 में यहाँ पर बनाया गया था। The English Education Act was a legislative act of the Council of India in 1835, giving effect to a decision in 1835 by William Bentinck, the Governor General of British India, to relocate uh, funds the East India Company was required by the British Parliament to spend on education and literature in India. Clear हो गया। सो यहाँ पर आप लोग ध्यान रखिएगा 1835। अगला question यहाँ पर देखिएगा, चमेरा डैम कहाँ पर है ये हमें बताना है, है ना। चमेरा डैम किस राज्य में है या फिर किस केंद्र शासित प्रदेश में स्थित है, बताइएगा। बिल्कुल ईयर में जो है वो कंफ्यूजन होता है, है ना, ईयर में जो है वो कंफ्यूजन यहाँ पर होता है। चलो चलिए, सो यहाँ पर जो है चमेरा बांध जो है वो कहाँ पर है, हिमाचल प्रदेश में है, है ना। ये तो यहाँ पर पहले क्लिक हो गया गलती से। चलो, सो चमेरा डैम कहाँ पर है भैया, हिमाचल प्रदेश में है। अगला question देखते हैं, the following river originates in Rajasthan and disappears in Gujarat. निम्न न-, निम्नलिखित नदी राजस्थान से निकलती है और गुजरात में लुप्त हो जाती है, तो कौन सी नदी है वो, लूनी, नर्मदा, तापी या फिर बानस, बताइए। तो चमेरा डैम कहाँ पर है भैया? निम्नलिखित नदी राजस्थान से निकलती है और गुजरात में लुप्त हो जाती है, कौन सी नदी है वो, लूनी, नर्मदा, तापी या फिर बानस। अब यहाँ पर आप दो ऑप्शन तो यहाँ पर आप देख के ही हटा सकते हो, है ना, एक तो नर्मदा और एक तापी, ये दोनों तो आप हटा सकते हो क्योंकि हमें पता है कि नर्मदा जो है वो कहाँ से निकलती है, वो आपके मध्य प्रदेश से निकलती है, बट यहाँ पर जो है राजस्थान का पूछा है, तो बिल्कुल यहाँ पर आपका करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा, लूनी नदी, है ना, लूनी रिवर बिल्कुल यहाँ पर सही आंसर है। और इस पर हम थोड़ा सा देख लेते हैं इसकी theory. The Luni river is a river of western Rajasthan state India. It originates in the Pushkar Valley of the, uh, Aravalli Range near Ajmer and ends in the marshy lands of Rann of Kutch in Gujarat after traveling a distance of 530 kilometer. Clear हो गया। सो बिल्कुल यहाँ पर लूनी जो है वो यहाँ पर आपका करेक्ट आंसर हो जाएगा। अगला question देखो, Who was the first woman to become the governor of a state in India? बहुत इजी question है, ये शायद मैंने पहले, पहले भी करवाया है। भारत में किस राज्य की राज्यपाल बनने वाली पहली महिला कौन थी? भारत में किसी राज्य की राज्यपाल बनने वाली पहली महिला कौन थी? सेरला ग्रेवाल, पद्म, आ, पद्माजा नायडू, राजकुमारी अमृत कौर या फिर सरोजनी नायडू। क्या हो जाएगा यहाँ पर? बिल्कुल, है ना, ये तो काफ़ी इजी question था, ये तो हम लोग यहाँ पर कर सकते हैं। उत्तर प्रदेश की थी सरोजनी नायडू, बिल्कुल। सो यहाँ पर आपका, आ, करेक्ट आंसर हो जाएगा option D Sarojini Naidu. So इतनी चीज़ें हमारी यहाँ पर क्लियर हो गई। अगला question यहाँ पर देखिए, अच्छा अगर पहली अगर फर्स्ट फीमेल सीएम की अगर मैं बात करूँ तो फर्स्ट फीमेल सीएम कौन थी, अगर आ, ये पूछ लिया जाए तो क्या होगा आपका आंसर बताइए। फर्स्ट सीमे फर्स्ट फीमेल सीएम अगर पूछ लिया जाए तो यहाँ पर आपका क्या हो जाएगा, सुचिता सुचित्रा कृपलानी, है ना, ये भी यूपी की थी। क्लियर, चलो सो इस चीज़ को भी यहाँ पर ध्यान रखेगा। अगला question यहाँ पर क्या हो जाएगा भैया कि the Nagzira wild life sanctuary N W S is located in which state? Nagzira वन्यजीव अभ्यारण्य किस राज्य में स्थित है? महाराष्ट्र, हिमाचल प्रदेश, जम्मू कश्मीर या फिर नागालैंड? सो, बिल्कुल यहाँ पर आपका करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा, जो नागजीरा वन्यजीव अभ्यारण्य है वो किस राज्य में है, तो वो है महाराष्ट्र में, है ना। कहाँ पर है? महाराष्ट्र में है, तो इसको ध्यान रखिएगा। The Nagzira wild life sanctuary is located between Bhandara district and Gondia district of Maharashtra. Clear, तो इस चीज़ को यहाँ पर ध्यान रखिएगा। जो नागजीरा वन्यजीव अभ्यारण्य है, जो नागजीरा वाइल्ड लाइफ सेंचुरी है, वो महाराष्ट्र स्टेट में है। अगला question यहाँ पर देखिएगा, which is oldest stock exchange of Asia, है ना। थोड़ा बहुत यहाँ पर इकोनॉमिक्स के भी question हमें देखना जरूरी है। क्लियर, चलो सो एशिया का सबसे पुराना स्टॉक एक्सचेंज कौन सा है? Bombay stock exchange, Singapore stock exchange, Shanghai stock exchange या फिर टोक्यो स्टॉक एक्सचेंज। क्या होगा इस question का आंसर बताइए। बहुत इजी question है, है ना, बहुत इजी question है और इसका ईयर भी हमें ध्यान में रखना है कि कब स्टैब्लिश हुआ था, ठीक है। सो बिल्कुल यहाँ पर आपका जो करेक्ट आंसर हो जाएगा, यहाँ पर आपका जो करेक्ट आंसर हो जाएगा, मैं नाम ले लेता हूँ यहाँ पर, मयूरेश जी और सुभाष जी का यहाँ पर बिल्कुल सही है, विमला जी का भी सही है, स्टेटस वाला बिल्कुल सही है, है ना, राहुल ढोटे जी का भी यहाँ पर बिल्कुल सही है, सुभाष जी का भी है ना, बिल्कुल। तो यहाँ पर आपका करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा कि एशिया का सबसे पुराना स्टॉक एक्सचेंज कौन सा है भैया? बॉम्बे स्टॉक एक्सचेंज। कौन सा है? बॉम्बे स्टॉक एक्सचेंज, है ना। So the Bombay stock exchange is the oldest stock exchange of Asia and it was established in 1875। Clear हो गया। सो इस चीज को भी यहाँ पर ध्यान रखिएगा। जो आपका आ, स्टॉक एक्सचेंज ऑफ एशिया जो ओल्डेस्ट है वो कौन सा है? बॉम्बे स्टॉक एक्सचेंज, जो कि 1875 में यहाँ पर स्टैब्लिश हुआ था।
अगला question यहाँ देखिएगा, what is the number of true ribs in human body. यह बायोलॉजी का question आ गया कि मानव शरीर में सच्ची पसलियों, है ना, अब ट्रू रिब्स को हिंदी में क्या सच्ची पसलियां बोलते हैं, क्या कहते हैं, है ना। सो बिल्कुल यहाँ पर कितनी संख्याएं होती हैं, 12, 14, 16 या फिर 18। क्या होगा इस question का आंसर बताइए। What is the number of true ribs in human body, 12, 14, 16 या फिर 18। बिल्कुल, सो यहाँ पर ध्यान दे, ध्यान दीजिएगा, यहाँ पर जो ह्यूमन बॉडी में जो टोटल ट्रू रिब्स होती हैं वो होती हैं 14। क्लियर, कितनी होती है, 14 होती है। सो देखो यहाँ पर देयर आर टोटल 24 रिब्स। अगर मैं पेयर की बात करूं तो 12 पेयर्स रहेंगे, ठीक है, जिनमें से 14 जो होती हैं, अगर मैं पेयर में कहूं तो 7 पेयर्स जो हैं वो कहलाती हैं ट्रू रिब्स, ठीक है। टोटल 24 रिब्स में से 14 रिब्स क्या होती हैं, ट्रू रिब्स होती हैं, या ऐसा कह लो टोटल 12 पेयर्स ऑफ रिब्स में से जो 7 पेयर होती हैं वो कौन सी होती हैं, ट्रू रिब्स होती हैं। क्लियर हो गया यहाँ पर, चलेगा। आगे बढ़ते हैं, अगला question देखेगा क्या हो जाएगा यहाँ पर, which of the following bacteria forms an endosymbiotic nitrogen fixing association with roots of legumes that helps in nitrogen fixation. निम्नलिखित में से कौन सा बैक्टीरिया फलियों की जड़ों के साथ एक एंडोसिम्बायोटिक नाइट्रोजन फिक्सिंग एसोसिएशन बनाता है जो नाइट्रोजन स्थिरीकरण में मदद करता है? क्या हो जाएगा इस question का आंसर बताइए। बहुत बढ़िया। अगर सभी स्टूडेंट्स को अगर यहाँ पर क्लासेस अगर अच्छी लग रही हैं तो भैया क्लास को यहाँ पर लाइक करिएगा, और यदि आप लोगों ने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो चैनल को भी सब्सक्राइब कर लीजिएगा। सो बिल्कुल यहाँ पर आपका जो राइजोबियम है वो बिल्कुल यहाँ पर आपका करेक्ट आंसर हो जाएगा। Rhizobium found in roots of legumes like peas, grams, pulses etcetera, where it fixes atmospheric nitrogen as ammonia which is then converted into useful amino acid. Clear हो गया। सो बिल्कुल यहाँ पर आपका ऑप्शन बी राइजोबियम यहाँ पर आपका करेक्ट आंसर हो जाएगा। अगला question, maximum number of animal species belong to which among the following groups. जानवरों की प्रजातियों की अधिकतम संख्या निम्नलिखित में से किस समूह से संबंधित है? मैमेलिया या ऐसा कह लो मैमल्स, एव्स, पिसेज या फिर आर्थ्रोपोडा। क्या होगा इस question का आंसर बताइए।
सभी स्टूडेंट्स से रिक्वेस्ट भी है, जितने भी स्टूडेंट्स यहाँ क्लास देख रहे हैं सभी एक बार क्लास ख़त्म होने के बाद, क्लास ख़त्म होने के बाद चैनल को एक बार आप सभी स्टूडेंट्स शेयर कर दीजिएगा अपने दोस्तों में, है ना। एक बार अपने दोस्तों में यहाँ पर शेयर कर दीजिएगा, आपके जो ग्रुप्स वगैरह हैं उसमें शेयर कर दीजिएगा और सभी को सब्सक्राइब करने को भी कह दीजिएगा। क्लियर हो गया? चलिए, और आप लोगों से एक अलग स्पेशल रिक्वेस्ट है कि आप सभी स्टूडेंट्स मैथ्स और रीजनिंग की क्लास ज़रूर से ज़रूर हमारे चैनल पर देखेगा, क्योंकि सारी चीज़ें यहाँ पर बेसिक कॉन्सेप्ट से हो रही है। नहीं समझ में आएगा तो फिर आप मुझे कमेंट करके पूछ सकते हैं। चलिए, सो बिल्कुल यहाँ पर जानवरों की प्रजातियों की अधिकतम संख्या निम्न में से किस समूह से संबंधित है? तो आर्थ्रोपोडा यहाँ पर आपका करेक्ट आंसर हो जाएगा। क्या आंसर हो जाएगा यहाँ पर? आर्थ्रोपोडा। क्लियर है? बिल्कुल, आप लोग यहाँ पर जो है थ्योरी भी पढ़ सकते हैं आर्थ्रोपोडा की। So Arthropoda is the largest phylum of animal kingdom. देखिएगा exam में ये भी पूछा जाता है कि भाई लार्जेस्ट फाइलम कौन सा है एनिमल किंगडम का, तो ये भी आप लोग ध्यान रखिएगा, आर्थ्रोपोडा यहाँ पर आपका आंसर हो जाएगा। Because around two by third of all the named species on earth belong to this phylum. Ants, mosquito, flies, cockroaches, है ना, shrimp, crabs, spider, scorpion etcetera are example of arthropodas. These are three main classes of arthropodas as follows. तो आप लोग यहाँ पर जो है ये तीन यहाँ पर जो है क्लासेस पढ़ सकते हैं, insects, crustaceans and arachnids. Clear? So इस चीज को यहाँ पर एक बार देख लीजिएगा। अगला question यहाँ पर क्या हो जाएगा आपका कि which of, which among the following hormone can be used as a drug to treat cardiac arrest and some other cardiac problems. निम्नलिखित में से कौन सा हार्मोन कार्डियक अरेस्ट और कुछ अन्य हृदय संबंधी समस्याओं के इलाज के लिए दवा के रूप में इस्तेमाल किया जा सकता है या फिर किया जाता है? बताइए क्या होगा इस question का आंसर। थायरॉक्सिन, एपिनेफ्रिन, कैल्सिटोनिन या फिर इंसुलिन। क्या होगा इस question का आंसर बताइए। बिल्कुल यहाँ पर ध्यान रखिएगा, यहाँ पर आपका करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा। देखिए निम्नलिखित में से कौन सा हार्मोन कार्डियक अरेस्ट और कुछ अन्य हृदय संबंधी समस्याओं के इलाज के लिए दवा के रूप में इस्तेमाल किया जाता है। तो देखिएगा अगर मैं एपिनेफ्रिन की जगह अगर मैं एड्रीनल लिखता तो आप लोग मुझे आंसर बता देते, है ना। अगर मैं यहाँ एड्रीनल लिखता तो आप इजीली यहाँ पर बता देते बिना सोचे समझे, ठीक है। सो एड्रीनल की जगह यहाँ पर जो है एपिनेफ्रिन जो है ये भी लिखा हो सकता है। क्लियर? सो ऑप्शन बी यहाँ पर आपका करेक्ट आंसर हो जाएगा।
इसको एक बार थ्योरी पढ़ लीजिए। Epinephrine which is also known as adrenaline is a medication and hormone. It is used to treat a number of conditions including cardiac arrest, uh, anaphylaxis, asthma and superficial bleeding. Clear हो गया? सो इस चीज को भी यहाँ पर ध्यान रखिएगा। अगला question देखिएगा यहाँ पर, which among the following is measured using a vernier caliper. बहुत इजी question है, है ना, बहुत इजी question है, इंपॉर्टेंट मैं लिख देता हूँ क्योंकि बहुत बार exam में पूछा भी गया है। निम्नलिखित में से किसे वर्नियर कैलिपर का उपयोग करके मापा जाता है, है ना। मतलब कहने का मतलब यह है कि वर्नियर कैलिपर जो डिवाइस है उसका यूज कहाँ पर किया जाता है, डायमेंशन के लिए, टाइम के लिए, साउंड के लिए या फिर टेम्परेचर के लिए। क्या होगा इस question का आंसर बताइए। बिल्कुल यहाँ पर आपका करेक्ट आंसर है, है ना। जो वर्नियर कैलिपर है वो यहाँ पर किस चीज़ के लिए यूज होता है, डायमेंशन, है ना। डायमेंशंस को यहाँ पर मेजर करने के लिए वर्नियर कैलिपर का यूज किया जाता है। सो बिल्कुल यहाँ पर ऑप्शन ए जो है वो बिल्कुल करेक्ट आंसर हो जाएगा। क्लियर हो गया, यहाँ पर आप लोग पढ़ भी सकते हैं। The vernier caliper has a main scale and a sliding vernier scale which can measure nearest to 0.02 millimetre. Clear. So इस चीज़ को यहाँ पर आप लोग पढ़ लीजिएगा, मैं आपको पीडीएफ दे दूंगा। पीडीएफ जो है वो telegram channel पर मिलेगी। चलिए अगला question है, the X-ray crystallography mainly uses which among the following properties of electromagnetic radiation. X-ray क्रिस्टो, क्रिस्टलोग्राफी मुख्य रूप से विद्युत चुंबकीय विकिरण, सॉरी, विकिरण के निम्नलिखित गुणों में से किसका उपयोग करती है? रिफ्लेक्शन का, डिफ्रैक्शन का, इंटरफेरेंस का या फिर रिफ्रैक्शन का। क्या होगा इस question का आंसर बताइए। बिल्कुल जितने भी यहाँ पर इंजीनियरिंग स्टूडेंट्स होंगे उनको वर्नियर कैलिपर है ना बहुत अच्छे से पता होगा ना, वर्नियर कैलिपर, वेंचुरी मीटर, ये सभी यहाँ पर इंजीनियर्स को पता होगा क्या होता है। बिल्कुल चलिए, सो बिल्कुल यहाँ पर आपका करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा भैया, डिफ्रैक्शन। क्या आंसर होगा, डिफ्रैक्शन। ठीक है। So the X-ray crystallography mainly uses which among the following property of electromagnetic radiation, the answer is diffraction. यहाँ पर आप इसकी जो है थ्योरी भी पढ़ सकते हैं। X-ray crystallography helps to determine the atomic and molecular structure of a crystal. The crystalline structure performs the diffraction and it causes a beam of incident X-rays to diffract into many specific directions. Clear हो गया, चलेगा। अगला question है यहाँ पर, which among the following is responsible for depletion of ozone. बहुत इजी question है। निम्नलिखित में से कौन ओजोन के ह्रास के लिए उत्तरदायी है? कार्बन मोनोऑक्साइड, ये शायद मैं पहले भी करा चुका हूँ question, कार्बन डाइऑक्साइड, क्लोरोफ्लोरोकार्बन या फिर मर्क्यूरिक ऑक्साइड। क्या होगा इस question का आंसर बताइए।
कार्बन मोनोऑक्साइड। बिल्कुल यहाँ पर करेक्ट आंसर हो जाएगा। Which among the following is responsible for depletion of a depletion of ozone? So the answer is chlorofluorocarbon. Clear? So the CFCs are non toxic, non flammable chemical containing atoms of carbon, chlorine and fluorine. They are used in the manufacture of aerosol sprays, blowing agents for foams and packing materials, as solvents and as refrigerants. They were held responsible for depletion of ozone layer. So बिल्कुल यहाँ पर आपका chlorofluorocarbon, option C is the correct answer of this question. अगला question यहाँ पर देखिएगा, which among the following happens in an oxidation reaction? So निम्न में से कौन ऑक्सीकरण प्रतिक्रिया में होता है? Electrons are gained, electrons are lost, protons are gained, protons are lost. क्या होगा इस question का आंसर बताइए, है ना। ऑक्सीडेशन समझते हैं ना हम लोग, ऑक्सीडेशन क्या होता है? एडिशन ऑफ ऑक्सीजन और रिमूवल ऑफ हाइड्रोजन, है ना। अच्छा, और रिडक्-, रिडक्शन क्या होता है? रिडक्शन, सो यहाँ पर जस्ट उल्टा हो जाएगा, यहाँ पर एडिशन ऑफ हाइड्रोजन हो जाएगा और रिमूवल ऑफ ऑक्सीजन हो जाएगा। क्लियर? सो ऑक्सीडेशन और रिडक्शन तो हमें पता है, है ना। ऑक्सीडेशन क्या? एडिशन ऑफ ऑक्सीजन और रिडक्शन ऑफ हाइड्रोजन, और रिडक्शन क्या? एडिशन ऑफ हाइड्रोजन और रिडक्शन ऑफ ऑक्सीजन, ठीक है। सो बिल्कुल यहाँ पर आपका करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा भैया? लॉस, है ना, इलेक्ट्रॉन्स आर लॉस्ट, बिल्कुल। सो यहाँ पर ऑक्सीडेशन रिएक्शन के समय क्या होता है, जो इलेक्ट्रॉन्स होते हैं वो लॉस हो जाते हैं, खो जाते हैं, है ना, हिंदी में हम यही कहेंगे। So oxidation is the loss of electrons during a reaction by a molecule, atom और ion. When oxidation occurs, an element loses electrons and its oxidation number increases, that is it becomes more positive. क्या इतनी चीजें क्लियर है? सो, बिल्कुल यहाँ पर आपका करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा कि which among the following happens in an oxidation reaction? So the answer is electrons are lost. क्या इतनी चीजें क्लियर है बताइए, क्या इतनी चीजें क्लियर है?
Oxidation occurs, an element loses electrons and its.
क्लियर हो गया, ठीक है, चलो बिल्कुल। सो ये थे भैया आज के हमारे क्वेश्चंस, टोटल 25 क्वेश्चंस थे। आप लोग मुझे यहाँ पर कमेंट करके बताइए कि आपके 25 में से कितने क्वेश्चन सही हैं और आप कौन से exam की preparation कर रहे हैं। क्लियर? सपोज अगर आपके 25 में से 20 question सही हैं तो लिखिएगा 20, और यदि आप chsl की preparation कर रहे हैं तो यहाँ लिख दीजिएगा chsl। चलिए बताइए मुझे किस किस के कितने कितने मार्क्स आए हैं।
बताइए किस किस के कितने कितने मार्क्स आए हैं। अरे यहाँ पर जवाब दो पहले, किस किस के कितने कितने मार्क्स आए हैं, किस किस के कितने question सही हुए हैं, बताइए। फिर भी विनीत जी फिर भी अप्रॉक्स बता दो कितने सही हुए होंगे, फिर भी अप्रॉक्स बता दीजिए कितने सही हुए थे। रूपक जी के यहाँ पर 18 question सही हैं, बहुत बढ़िया, DFCCIL की preparation कर रहे हैं। एहसान जी के यहाँ पर 17 सही हैं, संचित जी के 16 सही हैं, कनिष्का जी के यहाँ पर ऑल राइट्स फ्रॉम अच्छा 18 टू 25, ठीक है। चलिए, और सभी लोग यहाँ पर ऑन टाइम क्लास में आइएगा, है ना। पता है यहाँ पर 10 बजे जो है अपनी क्लास यहाँ पर स्टार्ट हो जाती है, और वैसे भी मैं शाम में जो है telegram channel पर तो नोटिफिकेशन दे ही देता हूँ जब भी रहती है क्लास, है ना। सत्यप्रकाश जी के यहाँ पर 8 सही हैं, संचित जी के इक्कीस सही है, है ना, ठीक है। विनीत जी के यहाँ पर 5 question, 5 में से 5, चलो ठीक है। सो बिल्कुल यहाँ पर जो है आप लोग की जो क्लासेस हैं, है ना, यहाँ पर रेगुलर तरीके से तो खैर अभी हो नहीं पा रही है, बट हाँ बिल्कुल यहाँ पर रेगुलर तरीके से दोबारा से स्टार्ट होगी, जैसे पहले चल रही थी बीच में, बिल्कुल वैसे ही करेंगे, है ना। और यहाँ पर जो मैथ्स और रीजनिंग की क्लास है भैया, सभी से रिक्वेस्ट है ज़रूर आप लोग देखिएगा, अगर आप लोगों को बेसिक कॉन्सेप्ट यदि आपको मजबूत करना है तो। क्लियर। चलिए, इसकी जो पीडीएफ है आज जो हमने पढ़ा, इसकी पीडीएफ मैं आपको telegram channel पर दे दूंगा। telegram channel की जो लिंक है वो डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे रखी है, वहाँ से आप लोग ज्वाइन कर लीजिएगा। अगर आज की क्लास अगर अच्छी लगी हो तो लाइक करिएगा, ठीक है, क्लास को शेयर करिएगा अब और कमेंट करके बताइएगा कि क्लासेस कैसी लग रही है। यदि आप लोग ऑफलाइन ये mock test देखेंगे तब भी मुझे कमेंट करके बताइएगा कि आपके 25 में से कितने question सही है और आप कौन से exam की preparation कर रहे हैं। क्लियर। अच्छा, और मेन खास तौर पर भी ये चैनल अगर आप लोगों ने सब्सक्राइब नहीं किया तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा, और ख़ास तौर पर अपने दोस्तों में यहाँ पर चैनल को शेयर करना ज़रूरी है, अपने ग्रुप्स में यहाँ पर चैनल को शेयर करना यहाँ पर ज़रूरी है। ये आप लोगों से एक रिक्वेस्ट है। क्लियर हो गया? बिल्कुल। सो अभी के लिए हम लोग इतनी रखें।
मैथ्स की भी, हाँ मैथ्स की भी यहाँ पर देखिएगा क्लासेस जो है वो चल रही हैं, है ना। सिंपल इंटरेस्ट खत्म हो चुका है, आज ही मैंने इंस्टॉलमेंट पढ़ाया था आपको, बहुत है ना, नौ दस मिनट का ही था इंस्टॉलमेंट तो, तो बिल्कुल सिंपल इंटरेस्ट खत्म हो चुका है। कल मैं यहाँ पर आपको कंपाउंड इंटरेस्ट जो है वो यहाँ पर पढ़ाने वाला हूँ, क्लियर। हाँ, और रीजनिंग में जो है सिटिंग अरेंजमेंट स्टार्ट होने वाला है, ठीक है। कोडिंग डिकोडिंग खत्म हो चुका है, अब हम सिटिंग अरेंजमेंट जो है वो स्टार्ट करेंगे। सो मैथ्स में कंपाउंड इंटरेस्ट और सिटिंग अरेंजमेंट रीजनिंग में, क्लियर है। मैथ्स के वीडियोस बिल्कुल यहाँ पर मैं अब डाल रहा हूँ, है ना। आज ही मैंने डाला था सिंपल इंटरेस्ट का, वो कंप्लीट हो गया। अब कंपाउंड इंटरेस्ट और रीजनिंग में सिटिंग अरेंजमेंट, ठीक है दोस्तों, बिल्कुल। हाँ, कल एक बार मैं देख लेता हूँ, अगर शेड्यूल नहीं होगा तो कल मैं, मतलब जो यहाँ पर जो है बाकी जो जहाँ पर मैं पढ़ा रहा हूँ, अगर वहाँ पर अगर शेड्यूल अगर नहीं होगा तो फिर मैं कल एक जो है पूरा एक प्रॉपर तरीके का आने वाले एक हफ्ते का मैं शेड्यूल बना दूंगा कि कौन-कौन सी क्लासेस आएगी, कितने कितने बजे आएगी, ठीक है, वो मैं शेड्यूल बना दूंगा। हाँ, मैथ्स टेस्ट में भी बिल्कुल मैं मैथ्स रखूंगा, है ना। आज हम लोग मैथ्स नहीं रख पाए इसमें, सो बिल्कुल नेक्स्ट टेस्ट जब होगा उसमें मैथ्स और रीजनिंग दोनों रहेंगे, है ना, मैथ्स और रीजनिंग दोनों रहेंगे, ठीक है। टेलीग्राम पर नोटिफिकेशन क्यों नहीं आते? टेलीग्राम पर नोटिफिकेशन सबसे ज़्यादा नोटिफिकेशन टेलीग्राम पर ही आते हैं, है ना। बिल्कुल डेली मैं यहाँ पर जो है कुछ ना कुछ यहाँ पर टेलीग्राम पर दे, दे ही रहा हूँ आप लोगों के exam से रिलेटेड, जो आपके exam में काफ़ी इंपॉर्टेंट रहेगा। कभी मैं ज्योग्राफी के question दे देता हूँ, कभी कुछ इंपॉर्टेंट पॉइंट्स वगैरह, कुछ फैक्ट्स वगैरह दे देता हूँ जो exam में बार बार पूछे जाते हैं, है ना। सो बिल्कुल telegram channel में सारी चीज़ें यहाँ पर अपलोड हो रही है, बिल्कुल ठीक है। चलिए, सो अभी के लिए हम लोग इतना रखते हैं भैया। सभी से रिक्वेस्ट है, सभी स्टूडेंट्स एक बार सभी अपने दोस्तों में चैनल को शेयर कर दीजिएगा और उन्हें सब्सक्राइब करने को कह दीजिएगा, ठीक है दोस्तों। चलिए, सो अभी के लिए हम लोग इतना रखते हैं, मिलते हैं नेक्स्ट क्लास में, जब तक के लिए बाय बाय।